एक दूखत घटना की खबर प्रकास में आ रही है जैगाओं के त्रिविनी टोल हासिमारा जोरा छेत्र से जहां पे एक व्यक्ति जिसका नाम अब्बू बक्कर सिधिक बताया जा रहा है जो की पेशे से पेंटर है वह बिल्डिंग के उपर पेंटिंग का काम करते समय गिर कर उसे चोट लगने के कारण और यहां पे मेडिकल ट्रीटमेंट ना मिलने के कारण उसकी रित्यू होने की खबर आ रही है प्राप्त जानकारी अनुसार कारिय करने वाले उसके सहयोगी एवं ठिकेदार उसे चिकित्सा के लिए नजदी की प्राइमरी हिल्थ सेंटर ले गये थे में आखेर जैगाउं में आखेर कब होस्पीटल तयार होगा कब जैगाउं में 24 गंटे परिशिवाई मिलेंगी और आज कहीं न कहीं लोग यह सवाल उठा रहें कि आज यह वेक्तिख जो आज नहीं है सायद आज जैगों में हॉस्पिटल रहता तो ये व्यक्ति बच जाता आज भले ही इस व्यक्ति का दुरघटना में बिल्लिंग से गिरने के वज़े से मृत्यू कहा जा रहा होगा लेकिन कहीं न कहीं इस मृत्यू के पीछे जैगों में धंग का हॉस्पिटल ना होने कारण आज ऐसे व्यक्ति का मृत्यू हुआ है और जैगों की जनता यही कह रही है कि जैगों में सिग्र ही हॉस्पिटल खोला जाए और इस तरह के जो अधिकान समय में जैगों में लोगों की मृत्यू हो जाती है चिकित्सा नहीं मिलने का कारण फर्स्टेट फैसिलिटीज नहीं मिलने का कारण क्यूंकि जो प्राइमरी हेल्थ सेंटर है जैगों का वो समय पे खुला नहीं मिलने पे केवल कुछी समय दीन का खुला रहता है और खास कर रविवार के दिन तो आप सपने में ही सोच सकते हैं कि जैगाउं में आप हेल्थ सेंटर में जाएंगे और चिकित्सा मिलेगा और डॉक्टर का विशे में अगर कहें तो सायद ही आप आपको उस तरह के फैसिलिटीज जैगाउं प्राइमरी हेल्थ सेंटर में मिले नर्सों के भरोसे ही जैगाउं प्राइमरी हेल्थ सेंटर चलता हूँ आपको दिख जाएगा ये जैगाउं का ये दुर्भाग्यपून है कि जैगाउं में एक ढंका हॉस्पिटल नहीं होने एकारण इस तरह के घटनाओं में लोगों के उपचार फस्टेट नहीं होने एकारण लोग दम तोड़ रहे हैं और आखिर कब तक जैगाउं वासी इस तरह से दम तोड़ते रहेंगे चलते हैं यहां के स्तानिय निवासी लोगों से बाते करते हैं और इस विशे में आधिक जानकर ये आप सभी के समग साजा करते हैं अदर सको अचा भाई एजाया की वी छे एक टू जाना तो अधिक टू जाना तो अधिक टू अधिक टू अधिक टू जाना तो अधिक टू जाना तो अधिक टू जाना तो अधिक टू जाना तो दबलू हुशेद। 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 दबलू हुशेद॥ कुर इसला माई